Hello everyone, good morning all of you. आज के मैं इस वीडियो में आप लोगों को शॉर्ट में डिस्कस करने जा रही हूँ difference between monoecious and dioecious plant. अगर वीडियो पसंद आए तो आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और मेरे कम्युनिटी पोस्ट क्वेश्चन को भी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं difference between monoecious and dioecious plant. तो स्टार्ट करते हैं। Monoecious प्लांट होता क्या है? Monoecious plants are those plants in which both male and female flower present on same plants. Example cucurbits and coconuts. इसका ये अर्थ हुआ कि Monoecious प्लांट वो प्लांट होते हैं जो मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर एक ही प्लांट में अगर एराइज करेगा तो इस टाइप के प्लांट को हम Monoecious प्लांट कहते हैं। और इसके एग्जाम्पल क्या हुए? इसके एग्जाम्पल है cucurbits and coconuts. Second plants है Dioecious प्लांट। Dioecious प्लांट हम किसे कहते हैं? तो dioecious plants are those plants in which only one type of flowers, either male flowers and female flowers present on different plant. Example papaya, mulberry and date palm. इसका ये अर्थ हुआ कि Dioecious प्लांट वे प्लांट होते हैं इसमें मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर डिफरेंट प्लांट में प्रेजेंट रहेगा, तो इस टाइप के प्लांट को हम क्या कहते हैं? Dioecious प्लांट। और इसके एग्जाम्पल है पपाया, मलबरी, डेट पाम। तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.